नमस्कार, मैं मुरली मनोहर गोस्वामी आप सभी का DIGIT CLASSES में स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं आप लोगों का मनपसंद टॉपिक Math Quiz. यह Math Quiz केवल क्लास एट, नाइन, टेन के लिए ही उपयोगी नहीं है, जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी भी कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। आज के Maths Quiz का सबसे पहला प्रश्न, कंप्लीट द सीक्वेंस। आठ, पंद्रह, चौबीस, इसके बाद चौथा नंबर क्या होगा? इस प्रश्न के लिए ऑप्शन ए छत्तीस, ऑप्शन बी चौंतीस, ऑप्शन सी पैंतीस, option D none of these. इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन सी पैंतीस। कैसे होगा सो समझें। तीन का स्क्वायर बराबर तीन तिया नौ माइनस एक बराबर आठ। चार का स्क्वायर बराबर चार चौके सोलह माइनस वन बराबर पंद्रह। चार के बाद आता है पाँच का स्क्वायर बराबर पाँच पच्चीस पच्चीस माइनस वन बराबर चौबीस। पाँच के बाद आते हैं छः, छः का स्क्वायर बराबर छः छक छत्तीस माइनस वन बराबर पैंतीस। यहाँ देख लें, पहला संख्या है आठ, दूसरा संख्या पंद्रह, तीसरा संख्या चौबीस, तो चौथा संख्या क्या होगा? पैंतीस। इस प्रकार आपका आंसर ऑप्शन सी पैंतीस होगा। आज के Maths Quiz का दूसरा प्रश्न, what is the value of x square बटा एक्स का पावर माइनस टू। इसके लिए आंसर है option A one, option B x का पावर जीरो, ऑप्शन सी एक्स का पावर चार, option D none of these. इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन सी एक्स का पावर चार। कैसे होगा ये हम लोग समझ लें। एक्स स्क्वायर बटा एक्स का पावर माइनस दो, इसे हम लोग लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर बटा एक्स का पावर माइनस दो है, इसे आप लिखेंगे वन बटा एक्स स्क्वायर। इसके बाद एक्स स्क्वायर को इससे डिवाइड करना है, अर्थात इसे आप लिख सकते हैं और जब भाग से यहाँ पर गुना होगा तब यह एक्स स्क्वायर ऊपर चला जाएगा और वन नीचे आ जाएगा। और जब एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर के बीच गुना होगा तो एक्स का पावर फोर। यह आपका आंसर होगा। और इस प्रकार ऑप्शन सी आंसर आप लोगों के लिए सही है। आज की Maths Quiz का तीसरा प्रश्न, किसी समकोण त्रिभुज का एक न्यून कोण 50 डिग्री का है तो दूसरा न्यून कोण कितने का होगा? If one acute angle of a right angle triangle is 50 degree then the other acute angle is. इस प्रश्न के लिए ऑप्शन है ए 50 डिग्री, ऑप्शन बी 40 डिग्री, ऑप्शन सी 60 degree, option D none of these. इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन बी 40 डिग्री। कैसे? प्रश्न ये है कि किसी समकोण त्रिभुज का एक न्यून कोण 50 डिग्री का है तो दूसरा न्यून कोण कितने का होगा? सबसे पहले मैं एक समकोण त्रिभुज का फिगर ड्रॉ करता हूं। यह एक समकोण त्रिभुज है। समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं? वैसा त्रिभुज जिसका एक कोण 90 डिग्री का होता है उसे समकोण त्रिभुज कहते हैं। यह समकोण त्रिभुज है, यह कोण 90 डिग्री का है। प्रश्न में दिया हुआ है एक न्यून कोण 50 डिग्री का है। यहाँ पर दो न्यून कोण बन रहे हैं, कोण ए और कोण सी। ये दोनों में से किसी एक को मान लें यह 50 डिग्री है। हम लोग ये जानते हैं कि किसी त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो यहाँ पर कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर क्या होंगे? 180 डिग्री। कोण ए हम लोगों को मालूम करना है कितना होगा। कोण बी है 90 डिग्री, कोण सी 50 डिग्री बराबर 180 डिग्री। 90 और 50 का आप जोड़ेंगे तो 140 degree is equal to 180 degree implies 140 डिग्री को राइट साइड भेज दिया जाए तो माइनस वन फोर्टी डिग्री और 180 डिग्री में से 140 डिग्री को माइनस करेंगे तो 40 डिग्री, यह आंसर हो गया। आज के Maths Quiz का चौथा प्रश्न, find the value of x square का पावर माइनस दो, इसका वैल्यू क्या होगा? इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन बी, वन बटा एक्स का पावर फोर। कैसे होगा सो देख लें। यहाँ पर दोनों पावर के बीच गुना होगा, दो दूना चार प्लस माइनस माइनस, और इसे हम लोग लिख सकते हैं वन बट्टा एक्स का पावर फोर। जब यह नीचे आएगा तब जो पावर माइनस में है यह पावर प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा और इस प्रकार आपका आंसर होगा ऑप्शन बी वन बटा एक्स का पावर फोर। आज के Maths Quiz का पांचवा प्रश्न, ए बी सी का गणितीय माध्य निम्नलिखित में से क्या होगा? Which of the following will be the mathematical mean of A B C? Option A है A plus B plus C, option B A, option C A into B into C बटा तीन, option D A plus B plus C बटा तीन। इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन डी। हम लोगों को जिसका भी गणितीय माध्य निकालना होता है, यदि मान लीजिए तीन संख्या का गणितीय माध्य निकालना है तो हम लोग क्या करते हैं, तीनों संख्या को जोड़ देते हैं और तीन से भागा देते हैं। यदि चार संख्याओं का गणितीय माध्य निकालना हो तब क्या करते हैं, चारों संख्या को जोड़ते हैं और चार से भाग देते हैं। यहाँ पर ए बी सी का गणितीय माध्य निकालना है तो A plus B plus C, चूंकि यहाँ पर ये वन टू थ्री तीन है इसलिए तीन से भाग देना होगा। आज के Maths Quiz का छठा प्रश्न बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रश्न है क्लास टेन के लिए।
निम्नलिखित सारणी में चर मान सात की संचयी बारंबारता क्या होगा? What will be the cumulative frequency of the variable seven in the following table? इस टेबल में सात का संचयी बारंबारता कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या होगा? ऑप्शन ए दस, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी उन्नीस, option D none of these. इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन ए दस। सात का कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी संचयी बारंबारता दस होगा। कैसे? हम लोग संचयी बारंबारता निकालते कैसे हैं, यहाँ देख ले। वेरिएबल तीन का फ्रीक्वेंसी बारंबारता दो है और तीन का संचयी बारंबारता भी दो ही होगा। इसके बाद जब हम लोग संचयी बारंबारता निकालते हैं तब क्या करते हैं, ये दो और तीन को जोड़ कर लिखते हैं। इसके बाद जो यहाँ पर जोड़ के आ रहा है इसमें इस संख्या को जोड़ना होगा। इस प्रकार वेरिएबल सात का संचयी बारंबारता दस आ रहा है, अतः आंसर दस ऑप्शन ए सही है। आज के Maths Quiz का सातवां प्रश्न, प्रथम पांच विषम संख्याओं का माध्य क्या होगा? What will be the mean of the first five odd numbers? Option A चार, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी छः, option D none of these. इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन बी पाँच। यह जो प्रश्न है प्रथम पांच विषम संख्याओं का माध्य निकालना है, तो आप कैसे निकालेंगे? बट नेचुरल है। आप क्या करेंगे, सबसे पहले वन प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस नौ, प्रथम पांच विषम संख्या को जोड़ देंगे और पाँच से भाग देंगे।
जब जोड़ेंगे आप नौ सात सोलह, सोलह पाँच इक्कीस, तीन चौबीस और एक पच्चीस बटा पाँच, इस प्रकार पाँच आंसर आ रहा है। मैंने आपको बतलाया था प्रथम एन विषम संख्याओं का योग बराबर एन स्क्वायर, और यदि प्रथम एन विषम संख्याओं का माध्य निकालना हो तो इसे आप एन से भाग देंगे और भाग देंगे तो कट जाएगा और केवल एन बचेगा। तो आपको फॉर्मूला के रूप में याद रखना होगा कि प्रथम एन विषम संख्याओं का माध्य बराबर एन। यदि प्रथम पांच विषम संख्याओं का माध्य निकालना हो तो माध्य क्या होगा? पाँच। प्रथम दस विषम संख्याओं का माध्य निकालना हो तो माध्य होगा दस। प्रथम पचास विषम संख्याओं का माध्य निकालना हो तो माध्य क्या होगा? पचास। आज के Math Quiz का आठवां प्रश्न, निम्न में कौन अपरिमेय नहीं है? Which of the following is not irrational? Option A root दस, ऑप्शन बी रूट चौबीस, ऑप्शन सी रूट पैंतीस, ऑप्शन डी रूट एक सौ इक्कीस। प्रश्न ये है, निम्न में कौन अपरिमेय नहीं है? अपरिमेय नहीं है अर्थात आपको इसमें से चूज करना है कि इसमें से कौन परिमेय है, कौन रेशनल नंबर है। तो देखें किस संख्या का वर्गमूल पूरा पूरा निकलता है। दस का वर्गमूल पूरा पूरा नहीं निकलता है, इसलिए यह परिमेय संख्या नहीं होगा। चौबीस का पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलता है, इसलिए यह भी नहीं होगा। लेकिन एक सौ इक्कीस का वर्गमूल पूरा पूरा निकलता है, एक सौ इक्कीस का वर्गमूल ग्यारह होता है, इसलिए यह परिमेय संख्या होगा, अर्थात अंडर रूट एक सौ इक्कीस अपरिमेय संख्या नहीं है। आज के Maths Quiz का नौवां प्रश्न, वृत्त के केंद्र पर बना कोण कितना का होगा? The angle at the centre of the circle will be, option A नब्बे डिग्री, ऑप्शन बी एक सौ अस्सी डिग्री, ऑप्शन सी तीन सौ साठ डिग्री, ऑप्शन डी दो सौ सत्तर डिग्री। इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन सी तीन सौ साठ डिग्री। देखें यह वृत्त हो गया और वृत्त के केंद्र पर यह पूरा कोण कितने का होगा? तीन सौ साठ डिग्री का।
Maths Quiz का दसवां प्रश्न, अर्धवृत्त का कोण कितने का होता है? What is the angle of the semi circle? Option A नब्बे डिग्री, ऑप्शन बी एक सौ अस्सी डिग्री, ऑप्शन सी एक सौ बीस डिग्री, ऑप्शन डी साठ डिग्री। इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन ए नब्बे डिग्री। कैसे? यह पूरा वृत्त है और बीच से मैं एक व्यास खींच दिया हूं तो ऊपर अर्धवृत्त हो गया, नीचे वाला मैं अब मिटा देता हूं। यह अर्धवृत्त हो गया और अर्धवृत्त पर किसी भी बिंदु पर यदि मैं कोई भी कोण बनाऊं तो यह 90 डिग्री का होगा। किसी भी बिंदु पर, इस बिंदु पर भी यदि आप बनाएंगे तो यह कोण 90 का होगा। यदि इस बिंदु पर भी बनाएंगे तो यह भी कोण 90 का होगा। अर्थात अर्धवृत्त का कोण 90 डिग्री का होता है। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आज के Maths Quiz का ग्यारहवां प्रश्न, द्विघात बहुपदों के शून्यकों की संख्या क्या होती है? What is the number of zeros of a quadratic polynomial? द्विघात बहुपदों के शून्यकों की संख्या क्या होती है? ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी एक, ऑप्शन डी चार। इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन ए दो। द्विघात समीकरण से जब आप लोग प्रश्न हल करते होंगे तो उसमें है मूलों को ज्ञात करें, शून्यकों को ज्ञात करें, तो उसमें प्रत्येक द्विघात समीकरण का आप देखते होंगे दो हल निकल कर आता होगा, वही शून्यक कहला रहा है। शून्यकों की संख्या कितनी होगी? दो। आज के Maths Quiz का अंतिम प्रश्न, बारहवां प्रश्न, टेन पाई बटा दो का मान क्या होगा? What will be the value of tan pi बटा दो? टेन पाई बटा दो बराबर what? Option A zero, option B root three, option C one बटा root three, option D infinite. इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन डी इन्फिनाइट। कैसे देख लें, टेन पाई बटा दो, टेन पाई का वैल्यू होता है 180 डिग्री बटा दो, टेन 180 को दो से भाग देंगे तो 90 बार में कट जाएगा और टेन 90 डिग्री अर्थात टेन 90 डिग्री का वैल्यू होता है इन्फिनाइट। मैं आशा करता हूँ आप लोगों को आज का Maths Quiz बहुत पसंद आया होगा। आप सभी छात्र छात्राओं एवं दोस्तों को Maths Quiz देखने के लिए मैनी मैनी thanks. जय हिंद।